दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुरगांव पोर्ट अथॉरिटी की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। Freshers एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और Whatsapp Group भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका मुरगांव पत्तन प्राधिकरण की तरफ से निकाला गया है। ये संस्था आपकी Ministry Of Port Shipping and Waterway के अंडर आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो फिलहाल यहाँ पर आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी रहने वाली है, जहाँ पर बी बी टेक और डिप्लोमा वाले Apply कर पाएंगे। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर Apply कर पाएंगे। टोटल यहाँ पर आपकी सात पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर भी आपकी सात पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है Civil इंजीनियर्स के लिए। Civil वालों के लिए यहाँ पर टोटल छः पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है टेक्नीशियन अप्रेंटिस। यहाँ पर डिप्लोमा वाले Apply कर पाएंगे। अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या फिर Civil इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात करें आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में तो बी बी टेक वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर नौ हज़ार रुपये प्रति मंथ और डिप्लोमा वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आठ हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें आपकी एज लिमिट के बारे में तो इस पोस्ट में Apply करने के लिए मिनिमम एज आपकी अट्ठारह साल होनी चाहिए। मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी सत्ताईस साल रहने वाली है और इसके साथ ही एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डायरेक्ट बेसिस रहने वाला है। जो भी बी बी टेक या फिर डिप्लोमा में आपके फाइनल मार्क आए हैं उस हिसाब से शॉर्टलिस्ट करके यहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। बात करें आपके Apply प्रोसेस के बारे में तो Apply प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं। लास्ट डेट यहाँ पर आपकी उन्नीस जुलाई रहेगी। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर Apply कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।